श्रावन मास का महत्व आदियात्मिक प्रथाईन और उनके लाब धर्मग्रंथों में श्रावन मास से जुड़ी कई पौरानिक कहानिया मिलती है समुद्र मन्थन की कथा इस मास से जुड़ी सबसे प्रमुक कथा है इस मन्थन से उत्पन हलाहल विश को भगवान शिव ने अपने कंठ में धारन कर सिष्टी की रक्षा की जिससे उनका नाम नीलकंट पड़ा श्रावन में व्रत रखना बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है इससे न केवल आध्यात्मिक लाब मिलते हैं बलकि ये हमारे शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य के लिए भी लाभधायक होता है भगवान शिव को इस मास में विशेश रूप से दूध, जल और बिल्वपत्र अर्पित किये जाते हैं शिव मंदिरों में जाकर रुद्राभिशेक करने की प्रथा भी इस मास में विशेश मानी जाती है स्वास्थ्य की दुष्टी से देखा जाए तो श्रावन में व्रत रखने और सात्विक आहार का सेवन करने से हमारे शरीर को विशैले तत्वों से मुक्त होने का अवसर मिलता है इस संदर्भ में आप हमारे पिछले वीडियो को देख सकते हैं जिसमें हमने सावन के मामास में थकान और कमजोरी से बचने के लिए आहार की सिफारिशें दी थी भक्ति में गतिविधियों की बात करें तो श्रावन मास में शिव पुरान का पाथ महामर्त युन्जय मंतर का जाप और भजनोवकीरतन में भाग लेना बहुत ही लाबकारी होता है कावड यात्रा का भी इस मास में विशेश महत्व है जहां भक्तजन पवित्र गंगा जल लेकर शिवलिंग पर अरपित करने जाते हैं मेरे व्यक्तिगत अनुभव की बात करें तो श्रावन मास में की गई पूजा और व्रत से मुझे मानसिक शांती और आध्यात्मिक उर्जा की अनुभूती होती है आप भी अपने अनुभव और प्रथाएं हमारे साथ टिपनियों में साजा करें तो ये था श्रावन मास का महत्व और इस से जुड़ी आध्यात्मिक प्रथाएं हमें उम्मीद है कि आप इन प्रथाओं को अपना कर आंतरिक शांती और कल्यान प्राप्त करेंगे भगवान शिव की एक प्रार्थना के साथ हम इस वीडियो को समाप्त करते हैं नमस्षिवाय थन्यवाद